नमस्कार, आदाब। NewsClick के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। शुरू करते हैं आज की सुर्खियों से। अजय मिश्रा टेनी के बर्ताव का संसद में विरोध, rahul gandhi बोले क्रिमिनल है टेनी। और शाहीन बाग़ आंदोलन के दो साल, राजनीतिक कैदियों की रिहाई की उठी मांग। निजीकरण के खिलाफ बैंक कर्मचारियों की देशव्यापी हड़ताल और कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में करीब 8000 नए मामले। अब खबरें विस्तार से। उत्तर प्रदेश के गृह राज्य मंत्री और लखीमपुर हिंसा के आरोपी ashish mishra के पिता अजय मिश्रा टेनी ने जैसी बदसलूकी 15 दिसंबर को पत्रकारों के साथ की, उसका विरोध आज संसद में भी देखने को मिला। कांग्रेस सांसद rahul gandhi ने कहा कि अजय मिश्रा टेनी क्रिमिनल है और उन्हें तुरंत इस्तीफा देना चाहिए। सूत्रों के हवाले से ये भी बताया गया है कि आज अजय मिश्रा की दिल्ली में बीजेपी आला कमान के साथ मीटिंग हुई है, मगर वो इस्तीफा देंगे या नहीं, इस पर बीजेपी की तरफ से कोई जवाब नहीं आया है। जब उनके इस्तीफे की या बर्खास्तगी पर संसद कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी से सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि लखीमपुर खीरी मामले में सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में जांच चल रही है। बता दें कि अजय मिश्रा का बेटा ashish mishra 3 अक्टूबर के लखीमपुर हत्याकांड में आरोपी है, जिसमें 4 किसान, एक पत्रकार समेत 8 लोगों की मौत हुई थी। हाल ही में एसआईटी ने कहा है कि किसानों पर गाड़ी सोची समझी साजिश के तहत चलाई गई थी। इसी पर एबीपी न्यूज़ के एक पत्रकार ने अजय मिश्रा से सवाल पूछा था, लेकिन मंत्री ने पत्रकारों को चोर बताया और गालियां देते हुए थप्पड़ मारने की कोशिश भी की। अब kisan andolan की ऐतिहासिक जीत के बीच आज उस आंदोलन को याद करने का भी दिन है जिसमें महिलाओं की अगुवाई में अपना सफर तय किया था। हम बात कर रहे हैं शाहीन बाग़ की। आज ही के दिन 16 दिसंबर 2019 को नागरिकता संशोधन विधेयक यानी CAA, NRC और NPR के खिलाफ दिल्ली के शाहीन बाग़ की सड़कों पर हजारों नागरिकों ने आंदोलन शुरू किया था। उस आंदोलन के 2 साल को सेलिब्रेट करते हुए आज जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन किया गया और CAA, NRC को वापस लेने की और साथ ही राजनीतिक कैदियों की रिहाई की मांग को भी तेज किया गया। नागरिकों के इस प्रदर्शन में कई संगठन शामिल हुए, साथ ही उन लोगों के परिवार के लोग भी शामिल हुए जो जेलों में बंद हैं और न्याय का इंतजार अब तक कर रहे हैं। बता दें कि शाहीन बाग़ के आंदोलन से एक दिन पहले 15 दिसंबर को दिल्ली पुलिस ने जामिया मिलिया इस्लामिया की लाइब्रेरी में घुसकर पढ़ाई कर रहे बच्चों को बेरहमी से पीटा था, जिसके बाद से ये विरोध प्रदर्शन और तेज हो गया था। देश भर के कई सरकारी बैंकों के करीब 9 लाख कर्मचारी आज यानी 16 और 17 दिसंबर को अखिल भारतीय स्तर पर होने वाली बैंकों की हड़ताल में शामिल हैं। ये हड़ताल निजीकरण के खिलाफ है और बैंकिंग कानून संशोधक विधेयक 2021 के विरोध में की जा रही है, जिसमें दो सरकारी बैंकों का निजीकरण किया जाएगा। इस हड़ताल का आह्वान यूएफबीयू यानी United Forum of Bank Unions ने किया है। यूएफबी के एक नेता ने बुधवार को बताया कि उनकी एडिशनल चीफ लेबर कमिश्नर के साथ हुई बातचीत में कोई नतीजा नहीं निकला। वहीं चुनावी राज्य उत्तर प्रदेश की बात करें तो यहाँ के 900 बैंकों के 10,000 से ज़्यादा कर्मचारी इस हड़ताल में शामिल हैं। सरकार की बैंकिंग बैंकों का निजीकरण करने की योजना पर टिप्पणी करते हुए यूएफबीयू के अनिल तिवारी ने कहा, ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि सरकार बैंकों का निजीकरण कर रही है। उन्हें समझना चाहिए कि सार्वजनिक क्षेत्र के कई बैंक भारतीय अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी हैं। और अब बात करते हैं कोरोना की। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 7,974 नए मामले दर्ज किए गए हैं और 343 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही कल बुधवार को ओमिक्रॉन के 12 और नए मामले सामने आए हैं। इसी के साथ देश में अब ओमिक्रॉन के मामलों की संख्या बढ़कर तिहत्तर हो गई है। वैक्सीन की बात करें तो स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक 135 करोड़ 25 लाख से ज़्यादा डोज दी जा चुकी है, जिनमें से करीब 60 लाख बारह हज़ार वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज इतना ही। खबरों को विस्तार से पढ़ने के लिए हमारी website NewsClick dot in पर लॉगिन कीजिए और हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे फॉलो कीजिए। हमारे चैनल यूट्यूब को सब्सक्राइब कीजिए। न्यूज़ क्लिक पर बने रहने के लिए शुक्रिया।